हेलो गाइस, आपका स्वागत है मेरी एक और नई वीडियो के अंदर। तो आप यूट्यूब पे बहुत सर्च कर रहे होंगे कि थंबनेल कैसे बनाएं और बिल्कुल आपको समझ में नहीं आता है, परेशान हो चुके हो। तो इस वीडियो को आपको पूरा एंड तक देखना है। आप स्क्रीन पे देख सकते हो कुछ इस प्रकार का आपको थंबनेल सिखाऊंगा, वही पिक्सार्ट एप्लीकेशन की मदद से। तो वीडियो थोड़ा भी आपको अच्छा लगता है तो एक लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर देना, बेल आइकन जरूर प्रेस कर देना। चलिए बिना देरी के वीडियो को यहाँ पर हम स्टार्ट कर लेते हैं। सबसे पहले पिक्सार्ट एप्लीकेशन को ओपन करेंगे। अगर आपके पास नहीं है तो टेलीग्राम से डाउनलोड कर लेना है। अब आपको यहाँ पर टूल वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है और क्रॉप वाले ऑप्शन पर आपको यहाँ से क्लिक कर देना है। अब आपको यहाँ से इसको क्या करना है, सोलह नाइन रेशियो के अंदर इसको आपको क्रॉप कर लेना है। बहुत भाई बोलते हैं कि हम हमारे पास फ्री फायर का ये स्क्रीनशॉट नहीं है अच्छा वाला, तो एक काम करना है, जो ये वीडियो आप देख रहे हैं पूरी एंड तक, मैं आपको स्क्रीनशॉट भी दूंगा, आपको कैसे मिलेगा वो पहले आपको वीडियो पूरा देख लेना है। और चैनल पर नया तो सब्सक्राइब जरूर करना है। मैं आगे से और भी ट्राई करूंगा, फ्री फायर के थंबनेल आपको सिखाने की कोशिश करूंगा। देख सकते हैं यहाँ पर मैंने इसको क्रॉप कर लिया है और इसको यहाँ पर आपको डन कर देना है। अब आपको क्या करना है, यहाँ पर एक रिमूव का ऑप्शन मिल जाएगा आपको, तो इस वाले ऑप्शन पे आपको क्लिक करना है। और जितने भी आप देख सकते हैं यहाँ पर आपके ये बटन आ रहे हैं फायर वाले, इनको आपको यहाँ पर रेड रेड कर देना है। और इसके बाद आपको नीचे रिमूव का ऑप्शन मिल जाएगा, तो उस रिमूव वाले ऑप्शन पर आपको यहाँ से क्लिक कर देना है। पिक्सार्ट एप्लीकेशन अगर जो मैं यूज़ कर रहा हूँ ये वाला आपको चाहिए तो टेलीग्राम पे दिया मैंने, जाके आप वहाँ से डाउनलोड कर सकते हो। आप देख सकते हो मैंने इसको रिमूव कर दिया। यहाँ पर जितने भी ये बटन कंट्रोल्स आ रहे थे सारे रिमूव हो गए हैं। तो इतना हमारा यहाँ पर पहले हमारा स्क्रीनशॉट हमने तैयार कर दिया है। तैयार करने के बाद आपको यहाँ पर ड्रॉ वाला ऑप्शन मिलेगा, देख सकते हो, इस पर क्लिक कर देना। आपको ऊपर आपको मिल जाएगा थ्री डॉट का ऑप्शन, तो उस पर आपको यहाँ से क्लिक कर देना है एंड यहाँ से इसको आपको कर लेना है सेव। अब आपको क्या करना है, मोर वाले ऑप्शन पे आपको यहाँ से क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद आप देख सकते हो यहाँ पर एप्लीकेशन आएगी, तो एक लाइटरूम एप्लीकेशन है जो कि टेलीग्राम पे ही दूंगा, डाउनलोड कर लेना है। इसको यहाँ पर आपको ऐड टू एल आर कर देना है। दो ऑप्शन आएंगे, एडिट और ऐड, तो आपको ऐड कर देना है। और अब आपको अपने लाइटरूम एप्लीकेशन को ओपन कर देना है। तो अब आपको एक प्रीसेट दूंगा, जो कि प्रीसेट बहुत भाई यूज करते हैं, जिस जो भाई ये थंबनेल बनाता है, चौदह दस गेमिंग नाम चैनल है, उस भाई का थंबनेल है ये प्रीसेट। तो ये वाला प्रीसेट मैंने तैयार करा है, ये वाला आपको लेना है। थ्री डॉट पे ऊपर क्लिक करना है, कॉपी सेटिंग पे क्लिक करना है और राइट पे आपको क्लिक कर देना है। अब आपको अपने स्क्रीन शॉट पे चले जाना है, जो आपका स्क्रीन शॉट है, और यहाँ से आपको थ्री डॉट पे क्लिक कर देना है और इसको यहाँ से आपको कर देना है पेज सेटिंग। तो आप देख सकते हो कुछ इस प्रकार का यहाँ पर आपका स्क्रीनशॉट एच डी के अंदर कलर टोन बिल, बिल्कुल अच्छे तरीके से आ जाएगा। यहाँ से आपको शेयर वाले आइकन पे क्लिक कर देना है। अब आपको यहाँ से इसको सेव कर लेना है।
अब आपको इसको पिक्सार्ट एप्लीकेशन के अंदर ओपन कर लेना है स्क्रीनशॉट को, जो हमने अभी प्रीसेट को ऐड करा था वही वाला यहाँ पर अब आपको ले आना अपना स्क्रीनशॉट। अब आपको यहाँ पर स्टिकर का ऑप्शन मिल जाएगा, तो स्टिकर वाले ऑप्शन पे आपको यहाँ से क्लिक करना है। अब आपको यहाँ पर ग्रीन इफेक्ट सर्च कर देना है। अब आपको यहाँ पर देख सकते हो घने सारे ग्रीन इफेक्ट आ जाएंगे, तो ये वाला आपको ऐड कर देना है। ब्लेंड ऑप्शन पे आपको यहाँ से क्लिक कर देना है और इसको यहाँ पर ऐड पे या स्क्रीन पे दोनों में से आपको एक सेलेक्ट कर देना है और यहाँ आपको कॉर्नर में इसको लगा देना है और ओपेसिटी को यहाँ पर इसकी कम कर देना है, आप देख सकते हो स्क्रीन पे। इसके बाद इसको यहाँ से आपको कर देना है डन। अब आपको क्या करना है, स्टिकर वाले ऑप्शन पे दोबारा चले जाना है और अब आपको यहाँ पर सर्च कर देना है ब्लू इफेक्ट। अब आपको यहाँ पर एक ब्लू कलर का इफेक्ट ऐड कर लेना है। जैसे आपने ग्रीन का करा था वैसे ही आपको ये ब्लू कलर का भी ऐड कर लेना है। अब आपको ब्लेंड ऑप्शन पे चले जाना है। यहाँ से आपको स्क्रीन पे या ऐड पे दोनों में एक सेलेक्ट करके ऊपर की तरफ इसको आपको यहाँ पर लगा देना है। तो देख सकते हो मैंने इसको लगा दिया और यहाँ से इसको कर देना आपको डन। तो आप देख सकते हो पहले से बिफोर एंड आफ्टर इतना यहाँ पर हमारा कंप्लीट होता है। अब आपको क्या करना है, ऐड फोटो वाले ऑप्शन पे आपको यहाँ से चले जाना है। ऐड फोटो में जाने के बाद आप स्क्रीन पे देख सकते हो एक पी एन जी दूंगा स्पार्कल की। इस पी एन जी को यहाँ पर आपको ऐड करना है। साइज को इसके आपको बिल्कुल फुल कर देना है। ब्लेंड ऑप्शन पे आपको जाना है, यहाँ से स्क्रीन भी कर सकते हो, ऐड भी कर सकते हो स्पार्कल के, तो आप देख लेना है। और साइज को आप अपने हिसाब से देख लेना, फुल कर लेना, ज़्यादा अच्छा चमक आएगा। एंड इसके बाद आपको यहाँ से इसको कर देना है डन। तो देख सकते हो पहले से बिफोर एंड आफ्टर। अगर फ्री में ये वाला थंबनेल चाहिए तो वो भी आपको बताऊंगा। वीडियो पूरा एंड तक आपको देखना है और सब्सक्राइब जरूर करना, जब भी आपको बताऊंगा। अब आपको टेक्स्ट वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है और जो भी आपका टेक्स्ट है वो अपना टेक्स्ट आपको यहाँ पर टाइप कर देना है। अब यहाँ पर मैं टेक्स्ट को टाइप कर लेता हूँ जिस टेक्स्ट के ऊपर मेरे को थंबनेल बनाना है। तो ये मैंने टेक्स्ट यहाँ पर टाइप कर दिया। मैं इसको पाँव की जूती जो थंबनेल चल रहा है वही वाला बनाऊंगा। अब आपको यहाँ पर सी ऑल पे क्लिक करके आपको एक फॉन्ट सेलेक्ट करना है जो कि सबसे मेन है। ऐड फॉन्ट पे आपको यहाँ से क्लिक करके अपना फॉन्ट ऐड कर लेना है और मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दूंगा, फ्री में बिल्कुल दूंगा, तो अपना ऐड कर लेना है और एंजॉय करना। बस चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना है। आप फॉन्ट देख सकते हो मैंने यहाँ पर लगा दिया। बहुत भाई बोलते हैं ये वाला फॉन्ट हमें मिलता नहीं है, बहुत भाई थंबनेल बनाते हैं तो ये मैंने फ्री में दे दिया है। अब आपको कलर वाले ऑप्शन पे जाना है, यहाँ से आपको टेक्सचर वाले ऑप्शन पे जाना है और यहाँ से आपको गैलरी वाले आइकन पे क्लिक कर देना है। अब आपको एक ब्लूटूथ का जो टेक्सचर होता है वो टेक्सचर आपको यहाँ पर दे दूंगा। तो आप देख सकते हो जस्ट वन क्लिक के अंदर आपको यहाँ पर टेक्स्ट तैयार हो गया है, जो सा आपको टेक्स्ट चाहिए था। यहाँ पर देख सकते हो मैं इसको परफेक्ट तरीके से यहाँ पर इसको लगा दूंगा। अब आपको यहाँ पर स्ट्रोक पे क्लिक कर देना है और व्हाइट कलर आपको हल्का सा दे देना है और इसको यहाँ पर सही तरीके से आपको आपको लगा देना है टेक्स्ट को अपने। तो देख सकते हो पहले से कितना बढ़िया लग रहा है। यहाँ पर अभी हमको एक और टेक्स्ट देना है, तो उसके लिए भी आपको टेक्स्ट वाले आइकन पर दोबारा से क्लिक कर देना है और जो आपका यहाँ पर टेक्स्ट है अपना दूसरा टेक्स्ट आपको टाइप कर देना है। करने के बाद आपको यहाँ से राइट पे क्लिक कर देना है। फॉन्ट वाले ऑप्शन पे आपको यहाँ से क्लिक कर देना है और जोन सा मैंने फॉन्ट ऐड करा है देख सकते हो ये वाला, इसको यहाँ पर ले आना है। देख सकते हो आपका यहाँ पर बिल्कुल टेक्स्ट तैयार हो जाएगा। इसको आपको नीचे की तरफ लगा देना है। साइज को आपको बड़ा करना है तो अपने हिसाब से देख लेना, आपको जैसा पसंद आए वैसा अपना देख लेना। मैं बस आपको थंबनेल बनाना बता दूंगा और इसको फॉन्ट वगैरह आपको बिल्कुल अच्छे तरीके से बता दूंगा और अपने हिसाब से आपको देख लेना है कैसा बनाना है। अब आपको क्या करना है, कलर वाले ऑप्शन पे सॉरी यहाँ से एक बार स्टिकर वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है और यहाँ से आपको एक किंग वाली पी एन जी को ऐड कर देना है। तो यहाँ से एक कोई सा भी आपको जो भी ऊपर का किंग का पसंद हो वो आपको हेड ले लेना है। तो यहाँ पर मैं से एक कोई सा सेलेक्ट कर लूँगा। तो जैसे कि मैं ये वाला एक सेलेक्ट कर देता हूँ, साइज को छोटा करूँगा और ऊपर की तरफ यहाँ पर इसको लगा दूंगा। अब आपको क्या करना है, इसके कलर को सैचुरेशन को बिल्कुल सौ परसेंट माइनस करना है। आप जस्ट पे क्लिक करके और इसके ब्राइटनेस को बढ़ा देना है और सैचुरेशन को सौ परसेंट माइनस कर देना है। देख सकते हो आपका यहाँ पर बिल्कुल परफेक्ट तरीके से लग गया है। अब आपको यहाँ से राइट पे क्लिक कर देना है। तो देख सकते हो इसको यहाँ पर मैं लगाऊंगा सही से और इसके बाद आपको अगेन राइट पे क्लिक कर देना है। तो बहुत भाई यहाँ पर वीडियो छोड़ जाएंगे तो उनको एक बात बता देता हूँ, वीडियो पूरा देखना। इसमें मेन लास्ट में जो चीज़ यूज़ करूँगा मैं जब ही ये थंबनेल तैयार होगा, वरना ये थंबनेल अच्छे तरीके से तैयार नहीं होएगा। तो यहाँ पर देख सकते हो टूल वाले ऑप्शन पे आपको क्लिक कर देना है। एक बार ए आई इनहेंस का एक ऑप्शन आपको मिल जाएगा, उस पर आपको यहाँ से क्लिक कर देना है और अब आपको यहाँ पर थोड़ा सा वेट कर लेना है।
अब आपको यहाँ पर थोड़ा सा वेट कर लेना है, जिससे आपका बिल्कुल थंबनेल एच डी के अंदर हो जाएगा। और इसके अमाउंट को यहाँ पर आपको सौ परसेंट रख देना है। तो अमाउंट को सौ परसेंट रख दिया और यहाँ से आपको कर देना है इसको डन। तो यहाँ पर कंप्लीट होता है इतना। अब आपको क्या करना है, ड्रॉ वाले ऑप्शन पे जाना है, थ्री डॉट पे आपको यहाँ से क्लिक कर देना है और इसको यहाँ से आपको सेव कर देना है। अब आपको यहाँ से इसको मोर वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है और यहाँ से इसको आपको लाइटरूम एप्लीकेशन के अंदर शेयर कर देना है। तो यहाँ से इसको हम ऐड कर देंगे लाइटरूम एप्लीकेशन में। और अब आपको एक और दूसरा प्रीसेट दूंगा जो कि मेन प्रीसेट रहेगा। तो ये वाला आपको प्रीसेट यहाँ पर यूज़ करना है। तो देख सकते हो स्क्रीन पर दिखा देता हूँ। तो ये वाला प्रीसेट है, तो ये वाला आपको प्रीसेट लेना है। ऊपर थ्री डॉट पे आपको अब क्लिक कर देना है, कॉपी सेटिंग आपको यहाँ से क्लिक कर देना है। और अब आपको क्या करना है, जो भी आपने थंबनेल बनाया था अभी पूरा, उस थंबनेल पे आपको जाना है और थ्री डॉट पे आपको यहाँ से क्लिक करके यहाँ से इसको आपको पेस्ट सेटिंग कर देना है। तो अब आप देख सकते हो थंबनेल पहले से बिफोर एंड आफ्टर देख सकते हो, क्वालिटी कितनी बढ़िया आ गई है। बिल्कुल जैसे पीसी के अंदर तैयार करते हैं वैसा थंबनेल यहाँ पर बिल्कुल तैयार हो गया है। वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कर देना है, चैनल पर आज सब्सक्राइब करना और बेल आइकन को जरूर प्रेस कर देना। बहुत मेहनत लगी है और दस बारह मिनट की ये वीडियो हो गई है। और प्रीसेट आपको सब कुछ डिस्क्रिप्शन का दूंगा, पी एन जी वगैरह सारी डिस्क्रिप्शन के अंदर स्क्रीनशॉट भी जाके डाउनलोड कर लेना। जितना हो सके शेयर करना है और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना है। जल्दी से इसे सोलह के सब्सक्राइबर करवा दो और जितना हो सके वीडियो को शेयर करके बेल आइकन जरूर प्रेस कर देना है। और फ्री में थंबनेल चाहिए तो टेलीग्राम को ज्वाइन कर लो, वहाँ पर मैं फ्री में दे दूंगा।